जिसका इंतिजार किसी को नहीं था वो दिन आखिर आ गया एलन मस्क का बात कोई माना नहीं था उन्हें बोला था कि पैसा लगेगा ट्विटर के ब्रूटिक के लिए लेकिन कोई उतना सीरस लिया नहीं था मुश्किल फैसले करने के लिए मस्बूत कर लेजा चाहिए लेकिन गुरुवार की रात 20 अप्रेयर गुरुवार की रात से पैसा लगना इस्टार्ट हो गया है और कई सेलेब्रिटीज, कई नेता, विनेता और कई क्रिकेटर्स के एकाउंट से ब्रूटिक हटा दिये गया है नमश्कार मेरा नाम है सुभम किसोर आप देखना सुरू कर चुके हैं लगतार मज़ा आया और मैं यह जो मज़ा है हिंदुस्तान के हर विक्ति को देना चाहिए 20 अप्रेयर की रात से उनका एकाउंट का विरिफाइड एकाउंट हटा दिया गया ब्रूटिक हटा दिया गया है चीटिंग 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 करता है तो इस लिष्ट में कई बड़े नेता अभिनेता और क्रिकेटर्स के नाम है योगी आदितनात अमिता बचन रोहित सर्मा विराट कोली महेंद्र सिंग धोनी सल्मान खान दिपिका बदगोल आलिया भट जैसे कई कलागार है जिनके एकाउंट को अन्वेरिफाइड कर दिया गया है और उन्हें वेरिफाइड कराने के लिए चार्जेस देने पड़ेंगे भारत में ये पेड सर्विस अभी चालू हुआ है लेकिन इससे पहले ट्विटर का ये जो पेड सर्विस है UK, Australia, US, Canada, New Zealand जैसे देशों में पहले से चालू हो चुका है वहाँ के लोग पेड सर्विस करिस्तमाल कर रहे हैं ट्विटर ने ये फैसला रेविन्यू जेनरेट को लेकर किया है और एलन मस्क ने जब से कमान समाला तब से कई फैसली लिए जा रहे हैं तो फिलहाल भारत वासियों को सारे 600 रुपे वेब के लिए परतीमा देने होंगे और 900 रुपे परतीमा Android या iOS के लिए देने होंगे जिनका एकाउंट पैरेज वेरिफाई नहीं था वो उन्हें कोई फर्वाई ही नहीं है वेरिफाई है नहीं है ब्रूटिक है नहीं है फिलाल इस कबर बिकता ही आप लिखते नहीं लगता आप चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब पर लें और से परना ना भूले नमस्कार